जिनको जिनको भी मैंने antivirus की link भेजी है और उनसे वो antivirus install नहीं हो पा रहा तो ये video पूरी देखना और ध्यान से देखना कैसे install होगा बहुत सारे लोगों का ये भी comment आ रहा है कि ये मेरे नाम से registered नहीं है तो मैं आपको बता दूँ यह अभी हमारे नाम से registered होता है जब आप इसको install करोगे तब आपके नाम से registered होगा कैसे registered करना है यह आपको मैं आपको पूरी वीडियो में बता दूँगा तो आप दिहान से देखें और आपके नाम से कैसे registered हो जाएगा वो भी आपको इसमें ध्यान से देखना ताकि आपके नाम से registered हो जाए तो जो link भेजा है मैंने आप देखोगे वटसेप पर ऐसा link आपको नजर आएगा उस link पर आप जैसे ही click करोगे है मैंखीigos क वेबसाइट खुल गया मैंका है त्य आपको किया करना हो चाहें लोग见 ये 779959 का है तो इसमें 7799 का है पणर नहीं करना है आप को आपके पास यूजर आइड और पासवर्ट है तो आपको सीधा क्या करना है मैंक फी पे धिक करने के बाद क्या होगा यह आपका यह home page खुलेगा जहां पर आपको जाना sign in को option पे sign in को option पर जाने के बाद sign in के option जाने के बाद जब जैसे आप sign in option पर click करोगे यह दोखो आपका यहां पर user ID और password मांगेगा तो user यूजर आइडी और पासवर्ट सीफ सेम आपके लिंक पर भेज दिया गया है देखो यह होता है हमारे यूजर आइडी ठीक है इसको आपको कॉपी करना है यह यूजर आइडी कॉपी करके और यहां पर paste कर देना है ठीक है फिर पासवड मांगेगा आपको पासवड उसी तरह यहां से copy कर लेना है और यह password आपको यहां पर paste कर देना है कि शाइन पर किलिक करना है साइन के लिप किलिक करने के बाद ही आपका सीधा डाउनलोडिंग के ऑप्सन पर पहुंच जाएगा जहां से आपको इसकी एंटिवारिस की की मिल जाएगी तो ध्यान रखनाए कैसे कैसे करना है मैं आपको पुरा प्रोसेस बता रहा हूँ आप informação डाउनलोड पिष्द करनेपि देखा यह आता है वनदिवाइस के लिए तोट़ प्रोटेक्सन होगे यह है यहां पे आरहा है डाउनलोड का ऑप्सन आ多हा है जैसे हम डाउनलोड पे एग्रीन डा साथ ही साथ आपका जो setup file है वह आपका यहां पे download में चला जाएगा download में चला गया यह सी पर आपको double click करना है yes कर देना है install पर click करना है installation आपका start हो जाएगा wait करना है थोड़ी देर यह install होने के बाद जब यह आपका intervirus install हो जाए install हो जाने के बाद macfee जब आप open करोगे उसके बाद यह देखो my account पर जाना है my account पर जाने के बाद आप click करोगे click करने के बाद आएगा my subscription my subscription में इस page का आपको screenshot लेना है और मुझे whatsapp पर send कर देना है अपनी gmail id send कर देना है ताकि मैं आपके gmail id से registered कर दूँ क्योंकि बहुत सारे लोगों का कहना है कि यह हमारे नाम से registered नहीं है तो यह video वो देखते नहीं है और मुझे call करते हैं whatsapp करते हैं वीडियो देखके आप मुझे इसका screenshot जरूर भेजें ताकि आपके नाम से registered हो जाए अपना gmail id भेज दें आपके नाम से registered हो जाएगा जैसे ही आपके नाम से ही यह सो करने लग जाएगा जैसे आप देख सकते हो अभी 365 दिन का left दिखा रहा है तो आपके नाम से ही यहां पर सो होने लग जाएगा और आपके gmail id से registered हो जाएगा और एक साल का subscription मिल जाएगा आपको